हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class 12th biology NCERT chapter 8 में। दोस्तों देखिए, इसके पहले भी हमने आपको कई सारे वीडियो प्रोवाइड करा दिए हैं, यदि अभी तक आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम यहाँ पे तीन महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। देखिए, जिसमें पहला क्वेश्चन है दोस्तों, एंटीजन तथा एंटीबॉडी के मध्य अंतर, यानी प्रतिजन और प्रतिरक्षी के मध्य अंतर देखेंगे। तो यानी differences between antigen and antibody. तो देखिए दोस्तों, आइए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, यदि हम बात करें एंटीजन एवं एंटीबॉडी के मध्य अंतर की, तो देखिए एक साइड क्या है दोस्तों हमारा, एक साइड है एंटीजन यानी प्रतिजन, इसको हम हिंदी में कहते हैं, और दूसरी साइड है हमारा एंटीबॉडी यानी इसको हम क्या कहते हैं हिंदी में, प्रतिरक्षी। तो देखिए एंटीजन की यदि बात करें हम दोस्तों, तो देखिए ये बेसिकली बाहरी पदार्थ होते हैं। ये कैसे पदार्थ होते हैं? बाहरी पदार्थ होते हैं जो शरीर में अभिक्रिया उत्पन्न करते हैं। यानी ये शरीर में क्या करते हैं, अभिक्रिया उत्पन्न करते हैं कई प्रकार की। ये बाह्य माध्यम है जो शरीर में आने के बाद अभिक्रियाएं उत्पन्न करती हैं। वहीं यदि हम एंटीबॉडी की बात करें या प्रतिरक्षी की बात करें, तो ये एंटीजन से लड़ने हेतु शरीर में बनने वाले जैव रासायनिक पदार्थ होते हैं। देखिए एंटीजन बेसिकली क्या होते हैं, एंटीजन से लड़ने हेतु, यानी एंटीजन जो हमारे बॉडी के अंदर जब प्रवेश करेंगे तब ऐसी कंडीशन में प्रतिरक्षी या एंटीबॉडी का निर्माण होता है जो कि प्रतिजन को या एंटीजन को नष्ट करने का काम करती हैं। तो ये एंटीजन से लड़ने हेतु शरीर में बनने वाले जैव रासायनिक पदार्थ होते हैं। तो ये इस प्रकार के जैव रासायनिक पदार्थ हैं एक तरह से, जो कि किसी भी प्रतिजन को नष्ट करने के लिए सक्षम होते हैं। और यहाँ पे एक चीज और ध्यान देने योग्य बात है कि एक प्रतिजन के लिए एक ही प्रतिरक्षी होता है, यानी एक प्रतिजन के लिए एक प्रतिरक्षी विशिष्ट होता है। यानी जो एक प्रतिरक्षी होता है वो केवल एक ही प्रतिजन को नष्ट करेगा। अलग-अलग प्रतिजन को नष्ट करने के लिए अलग-अलग प्रकार के प्रतिरक्षी बनते हैं। अब देखिए दूसरा डिफरेंस क्या है इनके मध्य, जो एंटीजन होते हैं, एंटीजन प्रोटीन अथवा उससे जुड़ने वाले पॉलीसेकेराइड हैं। देखिए जो एंटीजन होते हैं ये प्रोटीन अथवा उनसे जुड़ने वाले पॉलीसेकेराइड हैं, यानी बेसिकली जो एंटीजन होते हैं प्रोटीन्स के बने होते हैं और ये उनसे जुड़ने वाले पॉलीसेकेराइड्स होते हैं, यानी कई सारे आपस में प्रोटीन्स की श्रृंखला जुड़ी होती है। अब देखिए यदि हम बात करें एंटीबॉडी की, तो एंटीबॉडी प्राकृतिक रूप से प्रोटीन होते हैं। ये प्राकृतिक रूप से यानी नेचुरल रूप से ये क्या होते हैं, प्रोटीन होते हैं। अब यदि बात करें एंटीजन की, तो देखिए ये, ये रोगाणुओं या हम कह सकते हैं सूक्ष्म जीवों या मुक्त अणुओं की सतह को ढकने वाले घटक होते हैं। यानी ये ऐसे घटक हैं जो रोगाणुओं या हम कह सकते हैं जीवाणुओं अर्थात जो सूक्ष्म जीव होते हैं या मुक्त अणुओं की सतह को क्या करते हैं, ये ढकने का कार्य करते हैं। इसके विपरीत यदि हम बात करें एंटीबॉडी की, तो देखिए एंटीबॉडी में बेसिकली क्या होता है, ये प्लाज्मा कोशिकाओं की सतह द्वारा मुक्त होते हैं। ये किसकी सतह द्वारा मुक्त होते हैं, प्लाज्मा की सतह द्वारा मुक्त होते हैं तथा प्लाज्मा का एक भाग बनाते हैं, और ये प्लाज्मा का ही एक भाग बनाते हैं। एंटीबॉडी बेसिकली किसका भाग बनाते हैं, प्लाज्मा का भाग बनाते हैं। चलिए वहीं चौथा डिफरेंस है इनके मध्य, जो एंटीजन होते हैं, एंटीजन के कारण रोग या एलर्जी भी उत्पन्न हो सकती है। तो एंटीजन के कारण रोग या एलर्जी उत्पन्न होती है। वहीं यदि हम बात करें एंटीजन की, एंटीबॉडी की, तो एंटीबॉडी देखिए रक्षात्मक पदार्थ होते हैं, यानी ये एलर्जी उत्पन्न नहीं करते, ये रक्षात्मक पदार्थ होते हैं जो कि एक एंटीजन युक्त पदार्थों का विघटन करते हैं, बल्कि ये एंटीजनों को नष्ट करने का कार्य करते हैं। तो देखिए यहाँ पे एंटीजन व एंटीबॉडी के मध्य डिफरेंस जो है दोस्तों, ये पेपर में अक्सर पूछा जाता है। तो एंटीजन व एंटीबॉडी के मध्य अंतर इंपॉर्टेंट है, इसको आप तैयार करिए। चलिए दूसरा क्वेश्चन है हमारा, साइकोट्रापिक औषधियां क्या होती है। देखिए साइकोट्रापिक औषधियां भी पेपर में पूछा जाता है। देखिए साइकोट्रापिक औषधियां की यदि हम बात करें तो देखिए ऐसी औषधियां जो मनुष्य की चिंतन शक्ति, यानी जो हमारी सोचने समझने की क्षमता है एवं मानसिक प्रक्रिया को प्रभावित करती हैं, यानी ऐसी औषधियां जो मनुष्य की चिंतन शक्ति एवं मानसिक प्रक्रिया को भी, दिमागी प्रक्रिया को भी क्या करती हैं, प्रभावित करती हैं, इफेक्ट डालती हैं, उन्हें ही हम क्या कहते हैं, साइकोट्रापिक औषधि कहते हैं या साइकोट्रापिक औषधियां कहलाती है। वहीं यदि हम बात करें तो देखिए इसके निरंतर उपयोग से क्या होता है, व्यक्ति के व्यवहार, होशो हवास एवं बोधगम्यता में परिवर्तन आ जाता है। यानी कोई भी व्यक्ति यदि इसका निरंतर उपयोग करता है, लगातार इसका यूज करता है, तो उस व्यक्ति के व्यवहार में भी तथा जो उसका होशो हवास है वो तथा साथ ही साथ जो बोधगम्यता है, पूरी सोचने समझने की क्षमता से लेकर पूरी याददाश्त प्रक्रिया तक में क्या हो जाता है, परिवर्तन आ जाता है। अतः इसे मनोदशा परिवर्तक औषधि भी कहा जाता है। इसीलिए साइकोट्रापिक औषधि को मनोदशा परिवर्तक औषधि भी कहा जाता है, क्योंकि इससे मन जो है वो क्या हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है, यानी जो चिंतन शक्ति है वो क्या हो जाती है, परिवर्तित हो जाती है। तो इस औषधि को हम क्या कहते हैं, मनोदशा औषधि भी कहते हैं। तो देखिए इन औषधियों के लगातार यदि कोई व्यक्ति सेवन करता है तो लगातार इसका सेवन करने से व्यक्ति क्या हो जाता है, इसका आदी हो जाता है, यानी उस व्यक्ति को इसकी लत लग जाती है। तो देखिए साइकोट्रापिक औषधियां बेसिकली क्या होती है, ऐसी औषधियां जो मनुष्य की चिंतन शक्ति एवं मानसिक प्रक्रिया को प्रभावित करती है, साइकोट्रापिक औषधियां कहलाती है। और इसके निरंतर उपयोग से व्यक्ति के व्यवहार, होशो हवास, चिंतन शक्ति में परिवर्तन आ जाता है, जिस कारण से इसे मनोदशा परिवर्तक औषधि भी कहा जाता है। अतः इन यौगिकों के लगातार उपयोग से या लगातार सेवन से व्यक्ति क्या हो जाता है, इसका आदी हो जाता है। अब चलिए तीसरा क्वेश्चन है हमारा सुजननकी, या इसको हम इंग्लिश के अंदर क्या कहते हैं, यूजेनिक्स कहते हैं। तो देखिए यदि सुजननकी की बात करें बेसिकली या यूजेनिक्स की बात करें तो देखिए सुजननकी वह विधि है जिसके द्वारा मानव की भावी पीढ़ी को अनुवांशिक आधार पर सुधारने का प्रयास किया जाता है। यानी मानव की भावी पीढ़ी को सुधारने के लिए अनुवांशिक आधार पर प्रयोग की जाने वाली यह विधि है जिसके द्वारा मानव की भावी पीढ़ी या भावी नस्ल को सुधारने का प्रयास किया जाता है। तो यानी सुजननकी को हम कह सकते हैं कि सुजननकी वह विधि है जिसके द्वारा मानव की भावी पीढ़ी को अनुवांशिक आधार पर सुधारने का प्रयास किया जाता है। वहीं यदि हम बात करें तो देखिए आजकल यह जो सुजननिकी है यह एक जीव विज्ञान की शाखा का रूप ले सकी है, ले चुकी है, यानी यह एक Biology की शाखा के रूप में इसको आजकल आजकल पढ़ा जाता है। तो यह एक Biology की शाखा के रूप में भी विद्यमान हो चुकी है। वहीं यदि हम बात करें देखिए इसके द्वारा शारीरिक व मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्तियों को प्रजनन के लिए भी प्रोत्साहित किया जाता है। अब बेसिकली सुजननिकी में किस प्रकार से नस्ल को सुधारने का प्रयास किया जाता है, तो सबसे पहली बात क्या है कि जो भी व्यक्ति शारीरिक यानी फिजिकली रूप से और मानसिक यानी मेंटली रूप से स्वस्थ होते हैं उन व्यक्तियों को प्रजनन के लिए यानी रिप्रोडक्शन के लिए क्या किया जाता है, प्रोत्साहित किया जाता है, क्योंकि उनके मध्य ज्यादा से ज्यादा रिप्रोडक्शन हो और ज्यादा से ज्यादा नई जातियों का विकास हो। तो इस प्रकार से मानव की भावी पीढ़ी को सुधारने का प्रयास किया जाता है। वहीं यदि हम बात करें तो सुजननिकी का जनक किसे कहा जाता है, तो देखिए सुजननिकी का जनक यानी फादर ऑफ यूजेनिक्स किसे कहा जाता है, तो सर फ्रांसिस एफ गाल्टन को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? एफ गाल्टन को क्या कहा जाता है? फादर्स ऑफ यूजेनिक्स यानी सुजननिकी का जनक कहा जाता है। तो इस प्रकार दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने यहाँ पे तीन महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखे हैं जो कि लगभग आपके हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो आपका आपका चाहे वो त्रैमासिक एग्जाम हो, चाहे वो अर्धवार्षिक हो, चाहे वार्षिक एग्जाम। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट कीजिए, साथ ही साथ दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।